नमस्कर दोस्तों आप सवी का स्वागत है हमारी यूटूब चेनल BCS Academy पर और आज के इस वीडियो में हम नीट और IIT मैंने से लेटेड वीडियो लेकर आए हैं इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे उर्जा के बारे में एनर्जी के बारे में विद्धर तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि उर्जा होती क्या है उर्जा के मातरक विमा की चर्चा करेंगे साथ में हम देखेंगे विभन प्रकार की उर्जाएं उसमें हम स्पेसली गती जुर्जा के बारे में अध्यन करेंगे कारिय उर्जा पर में देखेंगे उन पर आधरित नुमेरिकल क्विशन्स भी यहां पर देखने वाले हैं उसके पर श्यात हम इस्तधी उर्जा की चर्चा करेंगे इस्तधी जूरजा में हम गुरत्वी इस्तधी जूरजा, विद्धुत इस्तधी जूरजा और परत्यास्त इस्तधी जूरजा के बारे में विस्तार से अध्यन करेंगे और उन पर आधरित numerical questions भी देखने वाले हैं इस वीडियो में हम सन्नक्षी बलों के बारे में भी देखने वाले हैं सन्नक्षी बलों के अधीन किया गया कारिये और गती जूरजा में परिवरतन ये सब कुछ हम सन्नक्षी बलो रहे हैं सन्नक्षी बलों की definition यहाँ पर देखेंगे और इस्तदीज उर्जा को हम त्रीवीमी सुत्र किस प्रकार से पूट कर सकते हैं वो भी आज के इस वीडियो में देखेंगे और अंत में हम उर्जा संडक्षन नियम का अध्यन करेंगे तो यह जो वीडियो है वो काफी बड़ा वीडियो होने वाला है उर्जा के बारे में संपूर जानकरी आपको आज की इस वीडियो से मिलने वाली है विद्यारतियो काफी महत्तोपूर्ण वीडियो है उर्जा का जो कॉंसेप्ट है वो एकदम क्लियर यहां पर होने वाला है थोड़ा सा बड़ा होगा धिरिये बनाकर आप अंति तक बने रही है हमारे साथ में एक एक चीज छोटी से छोटी चीज यहां पर हम क्लियर करेंगे साथ में निवेरिकल क्युशन्स भी यहां पर देखने वाले हैं देखे छोटे छोटे जब concept clear होंगे तब जाकर आप numerical questions या अन्य questions आसानी से कर पाएंगे basic यदि आपका clear है तो आप आराम से numerical questions कर सकते हैं देखे numerical questions को आपको habit में डालना पड़ेगा और जितनी जादा आप exercise करेंगे practice करेंगे आपके लिए उतना ही benefit होगा आपकी speed उतनी ही बढ़ती चले जाएगी विद्यारतियो यदि आप हमारे YouTube चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कर दिए साथ में bell icon बे दबा दीजे तकि आपको आगे एक वीडियो उसके notification मिलते रहें अमें इस वीडियो को start करता हूँ सबसे पहले में बात करता हूँ कि उर्जा होती क्या है तो देखे विद्यारतियो उर्जा है कारिये करने की क्षमता कि कोई भी व्यक्ति है मसीन है और उसके द्वारा जो कारिये करने की क्षमता है उसी को हम क्या गयते है उर्जा तो उर्जा क्या है एक परकार का मसीन या विक्ति के द्वारा किया गया कार्यी ही होता है कि किसी विक्ति या मसीन द्वारा कार्यी करने की जो क्षमता है उसी को हम क्या गयते हैं उर्जा गयते हैं उर्जा के मातरक विमा कारिय के मातरक विमा की समान ही होते हैं ये भी एक अदिस राशी होती है तो कुछ महत्वण बिंदु में यहाँ पर आपके सामने पुट कर देता हूँ एक एक करके सभी ये बिंदु का हम अध्यन करेंगे तो देखें इसके डेफिनेशन क्या है किसी किसी वस्तु या व्यक्ति के कारिये करने की क्षमता क्या कहलाती है उर्जा कहलाती है देखे उर्जा भी एक है अदिस्रासी होती है पिर हम आगे बढ़ते हैं इसके मातरक की बात करेंगे वीमा की बात करेंगे तो देखे इसका जो standard मातरक है SI पदत्ती में जो मातरक है वो तो होता Joule SI पदत्ती में इसका मातरक क्या है Joule है साथ में CGS पदत्ती में इसका मातरक कारिये के मातरक के समान अरग होता है और हमने last वीडियो में जिसमें हमने कारिये के बारे में धिन किया एक जूल बरावर दसकी घात साथ अर्ग पड़ा है ओके यह कैसे आया है यह मात्रक भीमाँ वाले पार्ट में हमने देखा है ओके थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं उर्जा के अन्ने मात्रकों की ओर है बढ़ेंगे हमें अन्ने मात्रकों में हम यूज में लेते हैं इलेक्ट्रोन वॉल्ट अन्ने मात्रकों में हम क्या यूज में लेते हैं इलेक्ट्रोन वॉल्ट इलेक्ट्रोन वॉल्ट को हम ईवी से परदसीत करते हैं और एक जो इलेक्ट्रोन वॉल्ट होता वो 1.6 इंटू 10 पावर माइनस 19 विद्धु तुर्जा को मापने के लिए हम इलेक्ट्रोन वॉल्ट को यूज में लेते हैं इस्पेसली विद्दूत उर्जा को या जब इलेक्ट्रोनों की स्थती जूर्जा गती जूर्जा की बात करते हैं तो उनको हमें इलेक्ट्रोन वॉल्ट में कनवर्ट करते हैं क्योंकि यह जो इलेक्ट्रोन वॉल्ट है वो काफी कम उर्जा होती है तो एलेक्ट्रोन वोल्ट एकपंट 6 गुनस की घात मैनिस 19 जूल के इकवल होती है फिर हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं बात करते हैं किलोवाट गंठा किलोवाट गंठा ऐसे इसकी थोड़ी सी चर्चा हम है अगला जो हमारे वीडियो होगा उसमें भी चर्चा करेंगे अगला जो वीडियो हम लेकर आएंगे वो सक्ती से रिलेकेड लेकर आएंगे तो देखें किलोवाट किलो का मतलब होता है एक हजार वाट ये सक्ती का मातरक होता है घंटा ये समय का मातरक होता है वो उर्जा या कारी के मात्रक के इक्वल होता है और एक जो किलोवाट घंठा होता है जिसे हम एक के डबलो एच कहते हैं तीन पॉइंट च्छे गुनदसकी घात च्छे जूल के इक्वल होता है फिर हम बात करते हैं केलोरी की तो जो एक जो केलोरी है वो 4.182 जूल के इक्वल होता है तो ये मैंने कुछ मात्रक यहाँ पर लिखे हैं उर्जा के जो देखें ये जो केलोरी है वो उसमें उर्जा को मुख्य तक इसको मापेंगे उसमें उर्जा को ये विद्दुत खर्च को मापता है ये अतिसुक्षम उर्जा का मापन करता है और सामानेत है हमारे विवारिक जीवन में हम उर्जा को जूल में मापेंगे और सीजिये स्वत्ति में इसको अर्ग में मापेंगे मैं यहाँ पर इसकी वीमा की बात करता हूँ तो वीमा कारी की वीमा के समान ही होगी तो M1 L2 T-2 इसकी वीमा होगी ओके तो यह मैंने कुछ relation आपस में बता दिये हैं मातरक के अब हम मैं बात करते हैं उर्जा के विभिन रूप यसे उर्जा विभिन रूपों में पाई जाती है मैं एकके करके नाम बताऊंगा उनका ज्यादा विसेश चर्चा हमने यहां पर नहीं करेंगे तो देखें विभिन उर्जाएं देखें सबसे पहले में बात करता हूँ यांतरिक उर्जा यांतरिक उर्जा देखें यांतरिक उर्जा related है इस्ति और गति से किसे related है इस्तती और गती से संबंदित जो उर्जा है उसको हम यांतरिक उर्जा गहते हैं यांतरिक उर्जा है वो इस्तती जो उर्जा था गती जो उर्जा की योग के एक्वल होती है तो इस्तती और गती से संबंदित है यांतरिक उर्जा फिर मैं बात करता हूँ अगली उर्जा तो हम यहाँ पर ले रहे हैं परकास उर्जा परकासिक उर्जा तो ये परकास से संबंदित है कि परकास उर्जा हम किसे कहेंगे कि जो द्रस्टी सम्वेदना उत्पन करती है जिसकी वज़े से हमें वस्त्वें दिखाई पड़ती है उस उर्जा को हम प्रकास उर्जा कहते हैं प्रकास वास्त में है क्या एक प्रकार की उर्जा ही है जिससे हमें वस्त में दिखाई पढ़ती है जो द्रस्टी सम्वेदना उत्पन करती है बात करते हैं धवनी उर्जा तो जिसकी वज़े से सुनाई पढ़ता है तो जो सर्वे सम्वेदना उत्पन्न करती है उस उर्जा को हम कहते हैं धमनी उर्जा फिर हम आगे बढ़ते हैं रासाइनिक उर्जा तो जो रासाइनिक अभी करें होती है उसमें उत्पन्न उर्जा को हम रासाइनिक उर्जा कहेंगे और वैसे जो ये है जो हमारे पास में इंधन है उनकी रूप में उरजा स्टोर रहती है और उस उरजा को हम रासानिक उरजा में कनवार्ट करके यूज में ले सकते हैं पेट्रोल, डीजल इन सब में एनरजी होती है मैं नाभी की उरजा की बात करता हूँ तो नाबी के कणों में, नाबी की अभीकिरियाओं में, उत्पन जो उर्जा होगी, उसको हम नाबी की उर्जा कहेंगे, बात करते हैं, सोर उर्जा की, तो सूर्य और तारों से प्राप्त जो उर्जा है, उसको हम सोर उर्जा कहेंगे, तो उर्जा विभिन्न परकार की होती ह है देखिए इन सबका मातरक जूल है सबका मातर क्या है तो यह उर्जा के ही विभिनन रूप है कोई उर्जा है नहीं कि वह पर्टिकुलर यह नहीं कि वह इतनी प्रकार की होती फिक्स नहीं है इसमें भी आगे बढ़ते जाएंगे जोआर यह उर्जा है ऐसे कहीं जिगें पर गती जूर्जा इस्तती जूर्जा पर्तियास इस्तती जूर्जा तो सब अलग अलग हम उर्जाएं बढ़ेंगे तो बहुत प्रकार की उर्जाएं हैं उनमें से मैंने कुछ के नाम बताएं हैं तांकि आपको कहीं कोई दिक्कत ना आए अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं मैं according to हसलिकित notes है हमारे handwritten notes उनके according में चल रहा हूँ और आप हसलिकित notes प्राप्त करने के लिए इस वीडियो के description में हमने link दे रखे हमारे एप की वहाँ से जाकर आप इन notes को purchase कर सकते हैं इसके बाद में जो हमारा topic है वो है दुर्यमान उर्जा संबंद energy mass relation Albert Einstein के द्वारा दिया गया था क्या relation है देखिए इन सबकों मैं एक बार यहाँ से हटा देता हूँ फिर मैं यहाँ पर दुर्यमान उर्जा संबंद की चर्चा करता हूँ दुर्यमान उर्जा संबंद दुर्यमान उर्जा संबंद देखिए यह जो संबंद है वो इस सतावदी का क्रांती कारी relation है आज तक का सबसे जो popular relation है वो है दुर्यमान उर्जा संबंद Albert Einstein ने यह कहा कि उर्जा है वो दरवे कण ही होती है इट मिंस उर्जा है वो एक परकार का दरवे ही है दरवे कण है इस से यह निश्करस निकलता है कि उर्जा है उसको दुर्यमान में और दुर्यमान को उर्जा में convert किया जा सकता है किसके दुआरा दिया गया यह relation है Albert Einstein के दुआरा दिया गया Einstein के विशिष्ट आपेक सिक्ता के सिद्दान से एक relation दिया गया जो की दुरेमान थदा उर्जा के मद्दे संबंद को बताता है देखें दुरेमान और उर्जा के मद्दे जो relation है वो क्या है E बराबर होता है M C square when it. eruce E here پर ऊर्जा है M दुरेमान, C प्रकास का वेग होता है जहां C क्या है C है pytकास का वेग और जो प्रकास का वेग होता है विद्द्द्यारतियों वो होता है 3 गुणा इसकी घात आट मेटर पर 21, 3 into the power 8 मेटर सेकंड अब मेरी बात को सुनना जैसे आपके पास में कोई भी दुर्यमान है और वो जो दुर्यमान है कितनी उर्जा के तुले होता है तो कितनी उर्जा के यहां पर वो दुर्यमान पूट करेंगे यहां पर सीका मान तीन गुना उसकी घात आठ पूट करेंगे तो उसके equal उर्जा आजाएगी जूल में दुरिमान को आपको किलोग्राम में लेना है क्या ऐसा हो सकता है कि दुरिमान है वो उर्जा में convert हो जाए बिलकुल हो सकता है विद्यारतियो जैसे मैं बात करूँ पेट्रोल पेट्रोल जब जलता है तो उसका दुरिमान क्या हो जाता है जीरो तो वो जो पेट्रोल है वो गया कहां कहां गया तो वो उर्जा में convert हो गया पेट्रोल डीजल तो ये जो इंदन है वो एक रूप से दुरिमान से उर्जा में convert हो रहा है तो वो दुरिमान कहां गया, तो कहां गया, उर्जा में गनवर्ट होगे, जैसे मैं बात करूँ हमारे पास में को लकड़ी है, पांस किलोग्राम के लकड़ी का एक टुकड़ा है, इसे हम जला देते हैं, जला देंगे तो इसकी राख हो जाएगी, लेकिन इसकी राख का दु किलोग्राम से कम होगा, आप ये जानते हैं, ये किसी लकड़ी के लकड़ी के टुकड़े को आप जला रहे हैं, तो हमें पांस किलोग्राम राख प्राप्त नहीं होगी, उसे कम होगी, तो दुरिमान में कम ही आ जाती, वो दुरिमान गया कहां, पांस किलोग्राम हम लकड संबंद से हम find out कर सकते हैं यह अलबर्ड आइस्टीन के द्वारा दिया गया था विशिष्ट आप तेक सिकता के सिदान से हम इसको find out करते हैं यह आपको समझ में आ जानी चीए जो velocity of light है वो 3 into the power 8 meter per second होती है मैं कुछ relation आपको बता दूँ जो हमने कहां से निकाले हैं स्टीन के द्रुमान उर्जा समबन से निकाले हैं बात करता हूँ मैं 1 ग्राम द्रुमान कितनी उर्जा के तुल्य होगा तो ई बराबर एक ग्राम का मदल में हो गया 10 की घात minus 3 kg यहां पर तो relation में 10 की घात minus 3 kg फुट करना है तीन गुण दसकी घात आट का स्क्वेर तो देखें उर्जा कमान कितना आ गया तीन का स्क्वेर करेंगे नो दसकी घात आट का स्क्वेर करेंगे दसकी घात सोला सोला मैंसे तीन गया तो दसकी घात तेरे जूल तो एक ग्राम के इक्वल कितनी उर्जा होती है दुर्यमान के तुल्ले कितनी उब जाओ होगी है मेरी बात को सुन लीजिए एक परमानु दुर्यमान मात रख यह है एटोमिक मास यूनिट और यह जो एक एटोमिक मास यूनिट होता 1.6 है 6,0,5398 और अन्द पावर मैं इसको यह से लिख दू 1.67 लगभग लिखा है मैंने 27 किलोग्राम देन यहां से जो उर्जा है आप केल्कुलेट करेंगे तो 931.5 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट प्राप्त होने वाली है मेगा का मतलब 10 की गाथ 6 और एलेक्ट्रोन वोल्ट का मतलब होता है 1.67 गाथ मैनस 19 जूल तो एक एटोमिक मास यूनिट के एक्वल कितनी उर्जा होती है 931.5 मेगल एक्ट्रोन वोल्ट होती है तो यह था दुर्यमान उर्जा संबंद अब मैं यहां पर चर्चा करूँगा गतीज उर्जा की गतीज उर्जा की संपूर यहां पर चर्चा करेंगे कि गतीज उर्जा होती क्या इसको हम किस फोम में कनवाट कर सकते हैं गतीज उर्जा और वेग के बीच में ग्राप खेचेंगे गतीज उर्जा समवेग के बीच में ग्राप देखेंगे फिर हम बात करेंगे इन पर आधारित numerical question की साथ में हम देखेंगे कारी उर्जा पर में वीडियो में हमारे साथ में यूही बने रही है थोड़ा सा धेरिये बना कर रखना पड़ेगा थोड़ा सा बड़ा वीडियो है अब हम चर्चा करेंगे गती जूर्जा के बारे में गती जूर्जा क्या है देखें नाम से ही स्फस्ट है कि किसी वस्तू विक्ति पिंड की गती की कारण से उसमें नहित जो उर्जा है उसको हम गती जूर्जा गयते हैं एक बार फिर से सुन लीजे किसी वस्तु की गती के कारण उसमें नहीं तूरजा क्या होगी गती जूरजा होगी काइनेटिक एनरजी कहलाती है देखे इसे हम गती के तीसरे समीकरन से फाइंड आउट कर सकते हैं गती जूरजा का फोर्मूला होता है एक बटा दो अम वी स्वेर हर जगे यही फोर्मूला होता है चाहे किसी भी पांटीकल की गती जूरजा क्यों न हो तो गती जूरजा का एक ही फोर्मूला होगा हाफ एम वी स्वेर चले तो गती जूरजा होती क्या है वस्तू या पिंड की गती के कारण से उसमें नहित उर्जा गती जूर्जा कहलाती है चलिए क्या है वस्तू की गती के कारण उसमें नहित उर्जा मतलब उसमें मौजूद जो उर्जा है नहित का मतलब क्या है उसमें मौजूद उर्जा उस उर्जा को हम क्या कहेंगे गतीज उर्जा कहेंगे क्या कहा जाएगा गतीज उर्जा कहा जाएगा अब देखें यहां पर यदी small m दुरिमान का पिंड small m दुरिमान का पिंड वीवेग से गती कर रहा है वीवेग से गती करे विवेक से गती करें तो गती जूरजा क्या हो जाएगी देखिए गती जूरजा को हम capital कैसे लिखेंगे किस से लिखा जाएगा kinetic energy को capital कैसे पुट करेंगे कहीं जिगें पर e कैसे भी पुट करते हैं देखिए यह होती है half mv square यह इसका formula है ओके यह इसका सुत्र है यह आपको समझ में आ जाना चाहिए इसे हम समवेक के साथ में भी संबंदित कर सकते हैं गती जुर्जा और समवेक के बीच में क्या रिलेशन होता देखिए के बराबर हम क्या जानते हैं हाफ M V स्क्वार ठीक है इसको मैं क्या कर दूँ गती जुर्जा का एक रिलेशन आ गया है पी स्क्वार बाई 2 M आगई बाद समझ में गती जुर्जा बराबर क्या आ गया पी स्क्वार बाई 2 M आ चुका है ओके तो यह रिलेशन भी काफी पोपुलर है इस पर आधारित नुमेरिकल क्युशन बहुत सारे पूछे जाता है कुछ नुमेरिकल क्युशन हमने गती जुर्जा पर आधारित यहां पर छाप भी रखे हैं अब मैं गती जुर्जा वेग के मत दे गती जुर्जा समवेग के मत दे गती जूर्जा, दुर्यमान के मद्दे, आपस मैं कुछ ग्राफ आपको समझा देता हूँ, तो देखे यहां से, जब दुर्यमान इस्तिर होगा, तो K है वो वेग के वरग के समान उपाती होगा, यहां पर दुर्यमान कॉंस्टेंट होना चाहिए, तो जब दो रासियां, ज वेग वाली जो अक्सिस है, वेग का जो मान है, वो माइनस में, प्लस में, दोनों तरफ होगा, गती जूर्या वाली अक्सिस के दोनों तरफ वेग का ग्राफ आएगा, देखो कैसा ग्राफ आता है, आप देखेंगे, देखो एक के करके सभी ग्राफ समझेंगे, यह वाला जो graph है इसमें मैं ले रहा हूँ के इस तरफ और वेग इस तरफ वेग की जो मान है वो positive और negative दोनों होंगे क्योंकि जो k है वो बराबर है एक बटा दो m v square के m नियत ले रहे हैं हम यहाँ पर इस graph में हम क्या ले रहे हैं आयमनियत तो k है वो v square के समानुपाती हो जाएगा तो ऐसा एक परवलयकार graph हमें मिलने वाला है जो k वाली अक्स है उसके दोनों और similar graph प्राप्त होगा यहाँ पर दरपन लगा दें तो इसमें परतिबिम्ब बन जाएगा उसका ओके यह एक तरफ वेग है तो प्लस में माइनस में दोनों तरफ वेग होगा तो गटी जूलिया के मान इस तरह है हमें मिलने वाले हैं प्राप्त होने वाले हैं अब मैं यहाँ पर दूसरा graph आपके सामने रखता हूँ k और p square m फिर से हम नियत लेकर चलने हैं तो m जब नियत ले लेंगे तो k है वो p square के समान उपाती होगा similar graph आएगा एक तरफ हम ले रहे हैं k एक तरफ हम ले रहे हैं p ऐसा ग्राप हमें मिलने वाला है आगई बात समझ में यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं होने चीए m नियत होना चीए m क्या होना चीए नियत होना चीए m जब constant होगा तब की बात हैं अब देखे जब हम p को नियत कर दें किसको नियत कर दें p को नियत कर दें p नियत P जब नियत हो जाएगा तो K और M के बीच में जो ग्राफ है एक तरफ में K ले रहा हूँ मतलब गती जुर्जा एक तरफ में ले रहा हूँ M तो यह इस तरीके से ग्राफ आएगा क्योंकि दोनों हैं वो एक दूसरे के वितकर मानूपाती होंगे दोनों क्या होंगे एक दूसरे के वितकर मानूपाती होंगे चले मैं एक और ग्राफ आपके सामने रख देखा हूँ P और अंडूड के के बीच में इन सब को मैं यहां से हटा रहा हूँ मुझे उम्मीद है आप लोग को आसानी से easy way में समझ में आजाएगा क्योंकि सीधे सीधे ग्राफ है यहां पर आप देखेंगे यह ग्राफ तो आप 2 के बीच में relation लेंगे वो relation आपको यह समझ में आ जाता है तो फिर कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी मैं यहां पर जैसे आयम नियत है के समानूपाती होगा P स्वेर के इसको मैं ऐसे भी तो कह सकता हूँ अंडूड के समानूपाती है P के तो एक तरफ यह दी बान लीजिए आपको अंडूड के दे दिये जाए एक तरफ P दे दिये तो यह दोनों तो एक दूसरे के क्या होंगे समानूपाती होंगे जब M नियत रहेगा M क्या हो नियत रहेगा तो ऐसा ग्राफ हमें मिलने वाला है दोनों एक दूसरे क्या रहेंगे समानूपाती रहेंगे तो यहां तक कहीं कोई दिक्कत नहीं आने चीए ग्राफ आराम से इन फोर्मूलों को देखकर खीश सकते हैं यार कर सकते हैं आपके पास में गती जूर्जा का ये वाला फोर्मूला है सम्वेग के पदों में P2B2M है चले इन सबकों मैं एक वार यहां सहटा देता हूँ यह जो निमेरिकल क्यूशन है एक के करके इन सबकों हम देख लेते हैं सबसे पहले उपर इउपर वाला निमेरिकल क्यूशन देखए क्या है क्या कहरा है की एक ग्राम वैट चार ग्राम के दोपिंड समान गती जूर्जा से गती कर रहे हैं तो इनके रेखें समवेगों के निस्पति क्या होगी देखए गती जुर्जा ये समान है गती जुर्जा ये समान है इट्मिन से K1 बराबर है K2 के और पहले कंड की जो गती जुर्जा है वो P1 square by 2M1 बराबर दूसरे कंड की P2 square by 2M2 मुझे क्या चीए इनके समवेगों की निस्पत्ती चीए निस्पत्ती का मतलब अनुपाच चीए 2 से 2 तो कैंसिल हो गया M1 बट्टे में क्या आ गया M2 आ गया हमें P1 बट्टा P2 चीए तो अंडूरूड में M1 बट्टा M2 कहीं बार तो क्यूशन में ऐसे आ जाता है कि ये M1 M2 दुर्वान के दो पिंड है उनकी गती जूर्जा समान है तो उनके रेखी सम्वेगों की निस्पति तब तो ये आएगी ठीक है यहां पर हमें दोनों दुर्वानों की वेल्यू दे रखिए 1 ग्राम और 4 ग्राम देन यहां पर फूट कर दीजिए एक ग्राम और 4 ग्राम तो एक अनुपाद 2 आ जाएगा इसका अंस्वर क्या आएगा एक अनुपाद 2 आराम से आप समझ सकते हैं कहीं कोई दिक्कत नहीं है इजी वे में हमने आपको समझाया है अगला क्यूशन देखिए यह एक अच्छा क्यूशन है काफी बार competition exam में पूछा जा चुका है बहुत अच्छा क्यूशन है कि यदि किसी पिंड की गतीज उर्जा 300% बढ़ा दी जाए तो समवेग में वर्दी क्या होगी समवेग में प्रतिसत वर्दी हमें पूछी है चले देख लीजे कि प्रारंबिक के गतीज उर्जा प्रारंबिक गतीज उर्जा हम इस तरीके की गतीज उर्जा लेंगे कि उसके साथ में समवेग से समबंदित हो तो k बराबर p square y 2m हमने आपको relation बताया भे भी तो यहाँ पर देखें गतीज उर्जा नहीं जो गतीज उर्जा है वो पहले वाड़ी गतीज उर्जा में कितने percent की वर्दी कर दी 300% बढ़ा दी है कितने percent बढ़ा दी है 300% बढ़ा दी है तो चाहे आप सीधा ही क्या कर दो 400% कर दो उसको k गुणा 400% यहाँ आप कर दो k प्लस k इंटू 300% तो k तो है और इसके अंदर कितनी बढ़ा दी है 300% बढ़ा दी तो इसको मैं क्या लिख दूँ k प्लस k इंटू 300% के जिगे मैं यहाँ पर 100 कर दूँगा तो यह क्या आगया k प्लस 3k यह आगया हमारे पास में 4k तो k d कितना आगया 4k आगया k d कितना आगया है 4k चले प्रारंदिक जो सम्वेग है वो कितना था p square by 2mk p बडाबर था 2mk का root नया जो सम्वेग है वो कितना हो जाएगा 2m k d 2m k d तो 2m और kडेस की जो value है वो कितनी है 4k है 4k में से इस 4 का अंडूड करेंगे तो 2 अंडूड में 2m k रह गया और अंडूड में जो 2m k है वो किसके equal है p के equal है तो नया जो सम्वेग है वो पहले वाले सम्वेग का दुगुना इसका मदलब उसमें 100% की वर्दी गर्दी है इसे हम क्या लिख सकते हैं देखो ध्यान देना p डेस बराबर p प्लस p इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ p प्लस p into 100% पर्दीसत का sign अड़ाएंगे तो बटे में 100 लगाएंगे तो यह आ गया कि गती जूर्जा यहीं 300% बढ़ा दें तो समवें कितना परसेंट बढ़ जाएगा तो समवें कितना परसेंट बढ़ेगा 100% बढ़ेगा आप ऐसे ध्यान रखें 300% बढ़ा दिया इट मिन्स टोटल 400 हो गया टोटल कितना हो गया 400% 400% का मनलब हो गया चार गुना अब जब गती जूर्जा 4 गुना हो रही है और जो समवें है वो गती जूर्जा के अंडूड में है तो गती जूर्जा मतलब जो समवें है वो दूगुना होगा दूगुना होगा इट मिन्स 100% की वर्दी होगी 100 तो पहले था 100 और बढ़ गया तो गती जूर्जा में कितने प्रसेंट की वर्दी होगी, देखो मेरी बात को सुनना, समवेक जब 100% बढ़ेगा ना, 100% इसका मदलब हो गया, समवेक दुगुना, तो गती जूर्जा चार गुणी, गती जूर्जा कितनी गुणी, चले ये कुशन तो आई गया आपको समझ में, अब मैं थोड़ा सा इसमें हिंट देता हूँ आपको, कैसे करेंगे आँपे, जैसे पी में 100% की वर्दी, 100% की वर्दी करते ही, जो पी है, वो 2P हो गया, पी क्या हो गया, 2P, और जब समवेक में 100% की वर्दी होगी ना, तो गती जूर्जा तो क्या होती है, P squared by 2M होती है न तो गती जुरज़े हो जाएगी 4K और 4K का मतलब क्या हो गया K plus 3 के 300% की वर्दी तो समवेग में 100% की वर्दी तो गती जुरज़े में 300% अब देखो समवेग में 200% की वर्दी इसका मतलब फुद 3 गुणा हो गया तीन गुणा का इसको और तीन का स्क्वार करेंगे तो 9K, 9K, यहां पर क्या आएगा, 9K, इसका मतलब K प्लस 8K, तो 800% की बर्दी हो गई, इतना प्रसेंट की बर्दी हो गई, 800%, यह आपको समझ में आ जाना चाहिए, अच्छे से आ जाना चाहिए, अगले क्यूशन की और ब उच्छी है, हमें दुर्यमान दे रखा है, समवेग दे रखा है, दो कई स्क्वेर बटे में दो गुणा, तीन, तो 4 बटे में क्या आ गया, 6 आ गया, 2 बटे में 3 जूल आ गया, ओके, इसे हम 0.66 जूल भी कह देंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, नेक्स्ट क्यूशन देगे, 3 किलोग्राम दुर्यमान के एक बंब में विस्पोट होता है, जो दुर्यमान है, वो कितना है, 3 किलोग्राम, और उसमें हो रहा है, विस्पोट, विस्पोट होने के बाद में क्या हो रहा है, थता ये 2 किलोग्राम, थता एक किलोग्राम के तुकड़ा इधर गया, अरे ऐसे ही जाएंगे, कोई सी दो दिसाओं में जाएंगे, ओके, तो यहां पर, जो M1 है, यह M2 है, इसका वेग V1 है, इसका वेग V2 में consider कर लूँ, तो जो कुल जो सम्वेग है, M1 V1 vector plus M2 V2 vector बराबर 0 होना है, क्योंकि प्रादमिक सम्वेग 0 था, तो M1 V1 बराबर आगया, M2 V2, प्रिमान में मैंने ऐसे लिख दिया, तो यहां पर मुझे V2 चाहिए, तो M1 बटे में M2 into में V1, M1 का मान कितना? 2, M1 का मान कितना? 2, देखें, हमें बड़े टुकडे का दुर्यमान चाहिए, किसका दुर्यमान चाहिए? जैसे, चोटे दुर्यमान का जो वेग है, वो तो 80 है, तो यह V2 कह दू मैं इसको, चोटा दुर्यमान क्या मान ले? तो V1 चीए पन को, M2 बटे में M1 into V2, तो M2 तो है 2, M2 यहां पर है 1, और M1 है 2, तो छोटा जो दुर्यमान है, वो है 1 किलोग्राम, बड़ा जो दुर्यमान है वो 2, छोटे वाले का दुर्यमान कितना है? 80, तो यह V1 बराबर आगे है 40, अब गती जूर जाए, टोटल जो यह V1 बटा, पहले पिंड का जो दुर्यमान है, वो कितना है? 2, दो वाडे का V कितना है? 40, दूसरे वाले पिंड का दुर्यमान 1, दुर्यमान V कितना है? 80, तो यहां से 2 से 2 के इस लोगे है, 40 का जो स्क्वेर है, वो Sexuals ओ और हो आट का इस्क्वार 64, तो इस्क्वार में 2 क तीज उर्जा प्राडरित क्यूशन्स थे अब मैं यहां पर चर्चा करूँगा कारी उर्जा परमे की चलिए अब यहां पर हम चर्चा करेंगे कारी उर्जा परमे की थो उस बलके अधीन वस्तु थोड़ी सी विस्थापित हो जाती है इट मेंस कारिय होता है तो वस्तु पर किया गया कारिय उसकी गती यूर्जा में परिवर्तन के तुल्ले होता है यही है कारी उर्जा पर में कारी उर्जा पर में एक बार सुन लीजे किसी वस्तु पर किया गया कारिय उसकी गती जूर्जा में परिवर्तन के इक्वल होता है चले, मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ किसी वस्तु पर किया गया कारिय किसी वस्तु पर किया गया कारिय किया गया कारिय उसकी गतीज उर्जा में परिवर्तन के दुल्ले होता है उसकी गतीज उर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है बराबर होता है चलिए इसको हम फॉर्मूले के रूप में देखते हैं कारिये को हम लिख रहे हैं डबलू से और ये गती जूर्जा में परिवर्तन के इकवल होगा कारिये किसके तुल्ले होगा गती जूर्जा में परिवर्तन के गती जूर्जा में जो परिवर्थन है इसको हम लिख सकते हैं कि अंतिम गती जूर्जा माइनस प्रारंबिक के गती जूर्जा हम गती जूर्जा का फोर्मुला जानते हैं एक बटा दो एम वी एफ स्क्वेर माइनस वी आई स्क्वेर क्योंकि एक बट्टा दो एम तो दोनों में आएगा उसको हमने यहाँ पर कॉमन ले लिया तो हमें कारी उर्जा परमे को इस तरीके से पूट कर सकते हैं कि जो कारी है वो गती जूर्जा में परिवर्थन के एकवल होगा अंतिम गती जूर्जा माइनस प्रारंबी गती जूर्जा के एकवल होगा हाफ एम वी एप स्क्वेर माइनस वी स्क्वेर के एकवल होगा क्या इसको कहीं वार ऐसे भी कर देते हैं के 2 माइनस के 1 हाफ एम वी 2 स्क्वेर माइनस वी 1 स्क्वेर एक ही बात है, कोई फरक नहीं पड़ना अब देखे इस कारिय उर्जा के पर्मे को ही हम यूज में लेते हुए जैसे हमारे पास में कोई वस्तु इस्तिर वस्ता में है और उसे गती प्रदान करने में किया गया कारिय उसकी गती जूर्जा के बराबर होगा उस पर किया गया कारिय क्या होगा कि विराम वस्ता में पड़ी वस्तु पर किया गया कारिय कि इसे वीवेक प्रदान करने में किया गया जो कारिय है उसकी गती जूर्जा के तुल्ले होगा क्योंकि उसकी प्रारम भी गती जूर्जा सुनने है मेरी बात को सुनना कि विराम में कोई वस्तू है और उसको वीवेग परदान करने में किया गया कारी उसकी गती जूरजा के बराबर होगा देखो ध्यान देना इसी से ही निकला है विराम में मोजूद वस्तू वस्तू को वीवेग परदान करने में वी वेग देने में या प्रदान करने में किया गया कारिय किया गया कारिय देखो यहां पर जो प्रारंबिक वेग है वो जीरो है तो डबलू बराबर अंतिम गती जूर्जा या जैगी उसकी तो जो किया गया कारिय है वो गती जूर्जा के इकवल होगा किया गया कारी किस के इक्वल होगा गतीज उर्जा के इक्वल होगा एक स्थिदी ऐसी हो सकती है कि कण है वो किसी वेग से गती कर रहा हो कण है वो किस से गती कर रहा है किसी वेग से गती कर रहा है और उसके उपर कोई अवरोधी बल लगता है तो वो विरा मवस्था में आ जाता है तो जिस अवरोधी बल के दुआरा किया गया कार्य गती जूर्जा के इक्वल होगा चले इन चीजों को समझें कई बार इसमें क्या होता है कि जैसे एक आफ बल लगाया तो उसमें कितना विस्थापन क्रियेट हो जाएगा गतिसील वस्तु को आफ अवरोधी बल लगाकर रोकने पर तय दूरी देखो यहां पर अब की वार समझें इसको इससे ही हम फाइंड आउट करेंगे कि जो अंतिम वेग है वो तो हजीरो प्रारंबिक जो गति जूर्जा है वो अवरोधी बल लगाने से हम जैसे कोई पिंड गति कर रहे हैं उसको हम रोक रहे हैं तो रोकने में खर्च हो जाती है तो यहां पर जो कारिय किया जा रहा है वस्तु को रोकने में किया जा रहा है यह जो बल लग रहा है वो है अवरोध स्क्वेर के एक बल हो जाएगा देखो यहां पर तो मैंने प्रारंबी गति जूर जा जीरो ली यहां पर अन्तिम गति जो बड़ यहां पर जो बल है ना वो अवरोधी बल है यहां पर बल कैसा है अवरोधी बल तो तैकी की दूरी का जो फोर्मूला है वो क्या हो जाएगा हाप M V स्क्वेर बटे में F के एकवल हो जाएगा हाप M V स्क्वेर बटे में F इसको आप ध्यान में रखें कई बार सीधा इसके उपर डिपेंड ग्यूशन पूछा जा सकता है कि अवरोधी बल लगाकर यदि वस्तू रुक रही है तो गती जूट जा बटे में जो अवरोधी बल लगाए जाएगा उनका अनुपाथ है वो उससे वस्तू के दोबार तै दूरी के एकवल होगा कई बार जैसे गरसन बल से वस्तू रुके किसे रुके गरसन बल से वस्तू विराम वस्ता में आए गरसन बल क्या हो अवरोधी बल हो अर गरसन बली क्या हो? अवरोधी बल हो तब जो टैगी की दूरी है वो हाप M V स्क्वेर देखना F हो जैएगा म्यू अस इंटू R और R हो जैएगा M इंटू G तो यहां से M से M के एंसील हो गया V स्क्वेर बट्टे में 2μू S G हो जाएगा गर्सन बल के अधियन कोई V वेक से गत्सील वस्तू पर गर्सन बल लग रहा है मू S, गर्सन उनांक मू S है तब उसके द्वारा तेगी की दूरी यह होगी V स्क्वेर बट्टे में 2μू S G तो यह मैंने यहां सही निकाले हैं सब कुछ कारी उर्जा पर में सही फोर्मूले निकाले है तो देगो इसमें एक वार फेर से मैं रिपीट कर देता हूं कि कारी उर्जा पर में क्या है कि जब हम किसी वस्तु पर कारिय करते है इट मिन्स उसकी गती जूर्जा में परिवर्तन हो जाता है तो कारिय क्या होगा गती जूर्जा में परिवर्तन के तुल्ले होगा तो कारिय गती जूर्जा में परिवर्तन के इक्वल घति जूरजा को मंतिम घति जूरजा चाह Biz кого यहां से पूट कर सकते हैं अब देखिए कोई विराम में पड़िया उसे हम घति प्रदान कर रहे हैं तो कारिय करना पड़ एगा हमारे द्वारा जो किया गया कारिय है उसकी घति जूरजा में वर्दी के इकवल होगा हम इस कारिये को बल गुणा विस्तापन बराबर गती जूर्जा लिख सकते हैं दूसरी स्थिधी क्या हो सकती है कि कोई वस्तू गती कर रही है उसको हम कोई अवमंदन लगाकर कोई अवरोधी बल लगाकर रोक रहे हैं तो देखें जब कोई वस्तूग जिसकी गती जूर्जा हाफ mv-square थी अवरोधी बल लगा तो उसका गती जूर्जा 0 हो गई तब जो कारिय है w बराबर ये अवरोधी बल होगा देखो ये प्रारम्भी गती जूर्जा माइनस अंतिम गती जूर्जा 0 है वैसे ये माइनस में होगी तो ये अवरोधी बल होने के कारण से माइनस माइनस क्या होगा प्लस होगा तब जो तैगी की दूरी है वो गती जूर्जा बट्टे में अवरोधी बल की इक्वल होगा ओके यहां पर देखें ये अवरोधी बल क्या हो गरसन बल हो और गरसन बल हमने पहले पढ़ ल यहां तक समझ में आ गया होगा अब हम कुछ क्यूशन्स देख लेते हैं देखें पहला क्यूशन देखें कि 0.05 किलोग्राम दुरिमान की गोली 80 मेटर प्रतिसेगिन की चाल से गती कर रही है तो लकड़ी की गुटके में प्रविष्ट होकर 0.40 मेटर की दूरी के बाद इस्तिर हो जाती है गुटके द्वारा गोली पर आरोपित औसत प्रतिरोदी बल कितना होगा चले यहाँ पर हमें M बराबर कितना दे रखा है चले यह क्यूशन आगया समझ में यह हमें दे रखा है M यह हमें क्या दे रखा है M यह हमें दे रखा है V और लकड़ी की गुटके में प्रिवेष्ट होकर यह हमें दे रखा है X और इस्तिर होने के बाद में परतिरोदी ब जब लगता है तो अवरोधी बल लगने के पस्चाद बस्तु के द्वरत तैगी की दूरी अक्स हाफ mv² बट्टे में f के एकवल होगी तो f बरावर क्या होगा 1 बट्टा 2m v² बट्टे में अक्स 1 बट्टा 2 m कमान कितना है 0.05 v कमान कितना है असी गुणा असी अक्स कमान कितना है 0.4 0 तो यहां से 2 संग्या पहले पॉइंट टाएंगे मैं यहां से पॉइंट हडा दूँगा दोनों संग्या से तो यह इसमें चला गया दो बार में दो से यह कट गया है 5 को 80 से गुणा करेंगे तो कितना आगया यह आगया 400 न्यूटन का अवरोधि बल लगेगा कितना न्यूटन काम करेगा 400 न्यूटन का अवरोधि बल यहां पर काम करने वाला है मीडादू में इसको केल्कुलेशन करनी है आसान फोर्मूला लग रहा है अगला क्यूशन देखें दो पिंडो A और B की दुरिमान करमे से 20 किलोग्राम और 5 किलोग्राम है परतेक पर 4 किलोग्राम भार का बल क्रिया सील होता है यदि इनके द्वारा समय TA था TB में समान गती जो जब प्राप्त की जाती ये तब अनुपात TA पॉन TB कितना होगा क्यूशन को समझें एक बार कि हमें दोनों पिंडों का दुरुमान 20 किलोग्राम और 5 किलोग्राम दे रखा है M1 बराबर दे रखा है 20 किलोग्राम M2 बराबर दे रखा है 5 किलोग्राम दोनों के उपर समान बल लग रहा है दोनों की गती जुरुज़ा समान हो जाती है T A और T B समय में चले तो हम एक relation जानते हैं देखें क्या जानते हैं आविए एक बराबर होता F into delta T बराबर delta T ये हम जानते हैं ओके ये relation हम जानते हैं तो देखें F into T इसको मैं यहां पर T से पुट कर दूँ और समवेग में परिवर्थन जो delta P होता है मैं यहां पर जो समवेग में परिवर्थन हो रहा है delta P इसको हम गती समवेग के equal put कर सकते हैं P के equal put कर देंगे तो यहां पर मैंने T लिखा तो यहां पर मैं P लिख दूँगा तो T बराबर आ गया P बटे में T और P बराबर हम लिख सकते हैं अंडूड में 2M K 2M K हम put कर देंगे तो देखो यहां पर गती जूर्जा सेम है बल सेम है तो जो समय है वो दुर्यमान के अंडूड के समानुपाती होगा तो यहां पर T अपोन में T B किसके equal हो जाएगा अंडूड में M1 बटे में M2 के equal हो जाएगा M1 कितना BASE M2 कितना 5 भाग लगाएंगे कितना जाएगा 4 जाएगा 4 बटा 1 मतलब 2 अनुपात 1 तो T A अनुपात T B कितना जाएगा 2 अनुपात 1 के equal आजएगा विद्यारती यह था उर्जा का हमारा पहला पार्ट उर्जा के second पार्ट में हम बात करेंगे इस्तती उर्जा के बारे में कि इस्तती उर्जा होती क्या है इस्तती उर्जा में हम हैं गुरुती इस्तती उर्जा चुम्बकी इस्तती उर्जा विद्दूती इस्तती उर्जा प्रत्यासती उर्जा इन उर्जाओं की बात करेंगे चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलते हैं उर्जा से लिटेड ही वीडियो लेकर आएंगे आज के लिए इतना ही धन्यवाद दोस्तों